जेहिंद नमस्कार मेरे शेयर शेयर नियों स्वागत आप सब का अपने यूटूब चैनल कमांडो के दिमें में दोस्तों आज का हमारा वीडियो इस्पेशली एससी जीडी की नहीं भरती को लेकर है आप सब को पता है कि अगर अभी पिछली वेकरेंशी चल रही है अगर उसी चली टो इससे भी बड़ी वेकरेंशी होगी इसलिए ना तो आप फोर्म पर ने से चूक जाना ना तयारी कर जाने से चूक जाना इतना अच्छा मौका आपको दुबारा नहीं मिलेगा लाड़ दो तो आज इस वेकरेंशी से समझते आपके पूरे डाउट क्लियर कर देते हैं कि आपके डोकूमेंट्स कब क्यों होने चाहिए आपकी एस कैसे काउंट होगी कौन-कौन से डोकूमेंट्स आपको अभी बनाने हैं कौन से फिर बाद में बनाने हैं इसका फिजिकल इस्टेंडर कह रह चाहते हैं वो नीचे दिये गए नंबर पर कोल करकर अकेडमी में बेच की पूरी जानकारी ले सकते हैं और हमारे एकेडमी में ऐसे जीडिका बेच जोइन कर सकते हैं क्योंकि पिछले रिजल्ट आप समने अब तक देख लिए हमारे हर बार से जीडिय में ओप लाइन में क इस बार अभी तक पास है हमारे जो की इतनी हाई कटोप जाने के बावजूद भी है तो आप भी जोइन कर सकते हैं चलिए भाई लाड़ लो अब करते हम सुरुआत की इस वेकेंशी में क्या क्या रहने वाला साथ ही नोटिपिकेशन एक बार मैं आपको पूरी बता रहा होगा उसके बाद ठीक है लाड़ लो आपको अगर अपने जीवन की चिंता है तो बाकी आपकी मर्जिये सब्तंत्र है आप लाड़ लो सबसे पहले हम बात करें जो फोरम आपके एप्लाइल लिंक जो शुरू हुआ है यानि कितनी तायशी आपको फोरम पर जाएंगे आप और फरवरी पूरे महीने में इसके एग्जाम चलेंगे इस हिसाब से रहेंगे मतब 20 तारी के बाद में यह जनौरी में शुरू होंगे एग्जाम इसलिए जनौरी फरवरी लिखावा है आपके पास में समय देखिए सितंबर अक्टूबर नौंबर डिसंबर और जनौरी लगबक साथ 4-5 महीने का समय इससे बेटर मौका हो नहीं सकता पढ़ने वाले विद्यारतियों के पास यह निए साथ दिन में सेटी का एक बार में कोर्स होता है आप यह कोर्स तब तक दो बार करके फिर एक बार रिविजन कर चुकों होंगे शाथ यह आपको एक चीज़ अब आगे चलते हैं जो पदों की बात कर लें किस वेकेंशी क्योंकि पदों की इसलिए बात करते हैं आप में से कई बच्चे इस समय रहते हैं कि सर्फ फैर्स्टोइस कौन सी देनी चाहिए उनके लिए टोटल जो पद है वो कितने लाड़ दू गुन चालिस जार चार सु अब आप में से कईयों कोई डाउट रहता है सर्फ हमको कौन सी फर्स्टोइस देनी अक्सर बच्चे क्या करते हैं जिस वेकेंशी में ज्यादा पद होते हैं उसको फर्स्टोइस लेते हैं तो यह गलती आपको नहीं कर लिए फर्स्टोइस को बनाया चैनल पर जाके देख लाएं नहीं क्योंकि इसका मतलब यह नहीं कि मानलो आपने फर्स्टोइस असंब्राइपल बरी यह मानलो आई टीपीप बरी यह ऐसा सब्री अगर आपको वह नहीं मिली तो कोई और मिल जाएगी इसलिए सबसे मेले आपको जो सबसे अच्छी पोस है उसको चुनना चाहि कि नंबर के साथ से इसलिए फैस्ट वैस्ट वीडियो में बता रख लाएं ठीक है लड़कियों की जो वेकेंसी है टोटल वह ए अर्थी सो गुंसितर और लड़कों की वेकेंसी आप सब को पता 35,600 वेकेंसी वही टोटल है जो कि बहुत अच्छी वेकेंसी इस बार सब जो स्वाइदा हुआ है कि आपकी जो एज काउंट होगी वह होगी एक एक दो हजार पचीश से यह इसी बार हुआ है इससे पहले है आज तक जब भी एससी जीडी की जो एज काउंट होती थी ने लाड़ दो जिस डेट को फोरम एपलाई होना होता था यह नहीं अभी फोरम पचीश तक पचीश से एज काउंट होगी तब तक आपकी जो एज है वह अठार साल कम से कम हो जाना चाहिए और मेक्सिमम आपकी तेवी साथ होने चाहिए यह किस-किस के बीज में आएगा एज क्राइटेरिया आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आपका जो जनम है अगर एक एक दो हजार साथ के पिलेगा होना चाहिए अगर आप जनल के तक हैं तो यह तूँ इन बढ़के एक फ़में अन्यन्यननान अगर आप जिस अगर आपकी तेट ौबर्त इसके बाद किये तो आप फर्म एप्लाइक कर सकते हैं ठीक है अगर आप ऐसी एस्टी से हैं तो दो साल और माइनस कर दो और सित्यानमा कर दो तो दो एक उनीस सो सित्यानमा नाइंटी सेवन समझ गए होंगे अगर आप देखो जैनल के टेगरी से हैं तो आपका जनम 2002 के बाद होना चाहिए यानि एक जनवरी 2002 के बाद का होना चाहिए यानि दो दो से सुरू होना चाहिए अगर दो भी है तो आप फर्म एप्लाइक कर दोगे अगर आप OBC से हैं तो आपका जनम 21999 के बात का होना थी अगर आप सित्यानम है यह नहीं जनवरी सित्यानम के बात का आपका जन्म होना थी तब आप फोरम एपलाई कर पाओगे लाड़ लो ठीक है के टेगरी वाई जो छूट है वो मैंने आपको माँ पर समझाई दी है किसको कितनी छूट मिली है अब है डोक 30% बच्चे करते हैं इसी लिए उन पर फिर जांच बैठती है इसी लिए फिर फसते हैं अभी भी में निमस्ट्रेनिंग सेंटर में गया तो वहां कई एचे बच्चे मिले जिन्होंने बोला सर हमारी लेट जोईनी हुई तीर महीने बाद मैंने क्यों बोला सर हम वो डोकॉ और डोकॉमेंट्स में क्या-क्या वह भी आगे में दिखा दूगा लेकिन मुख्ये तो पर मैं आपको यह मतलता हूं कौन से डोकॉमेंट देखो टेंथ क्लास की जो आपकी मार्क सीट है वह तो आपके पास में ही है तुछ कुछ बनाना नहीं है और यह भी आप एक दो हज मुख्ये जो डोकॉमेंट्स है वो है मूल निवास मूल निवास आपका 14 से पहले का होना थी मूल निवास का मतलब रेजिदेंशिल शेटिपिकेट इसके अलावा कास्ट शेटिपिकेट है यह भी सेंट्र गोवर्मेंट का कब का होना थी यह लाड़ दो सब कमसे पहले होने चीए मुख्ये तो आप फोरम करने से पहले डोकॉमेंट्स बढ़ना और फिर फोरम में एपलाई करना जिला सही बढ़ना जिसका आको पास में डोमी शेल होई राज्य बढ़ना गलती मत कर देना आपके पास में उससे पहले बना लेना या एपलाइक कर देना फिर फोरमा पेपलाइक करना जान रहे गलती ना हो ढिकर लाडों समझ में आगया होगा अगर इसके बाद बना क्या हो या हम ले तकलील की बना पेखा क्युक क्या थे आप को पता है कि यह जब भांदा इस liquidस ठीक है NCC certificate के नंबर NCC certificate के 5% मिलेंगे बी के 3% एक के दूपर यहां पर गलती कर देते हैं बच्चे अक्सर उनका सी certificate चल रहा होता है complete नहीं हुआ फिर भी उसी पर वह देते हैं वह गलती मत करना complete होने चाहिए आपके जो भी certificate है अगर complete है तभी आप वही फोर्म में apply चाहिए है अब बात कर लेते हैं कि इस बार paper में क्या नहीं एड किया गया पेपर में सब्सक्राइब का समय रहेंगा एक सुसाट नमर का पेपर होगा ठीक है कि नए विशर्षि के 20 में देख और भी इंगली इसंगिलिज्स को ठीक है अब सखेलिबस तो समय बदलाव नहीं किया गया से अब कर नहीं हम पिशली बार नहीं इसे कि एकुछ नहीं गया तो फिर जाना नहीं पिसले आती है तो पुच्छी को च्थ यह आती है तिन को आप यार कर ले ला पांस किलो मेंटर चोबीस मिनट का समय लड़कियों के लिए शोला समेंटर की रणिंग साधे आर्ट मिनट का समय जो अभी चलता आ रहा वही रहा से और लदाग वाणों के लिए अलगह लाट दूए जो हाइट है एक सो सतर सेंटीमेटर चाहिए फिमेल के लिए इसके लिए उनको छूड़ दी गई है इसके लिए उनको वहां के डोकॉमेंट्स भी लगाने पढ़ेंगे लाने यह देखो यहां पर लिखाव और ना प्रूब करता हो और एजुकेशन प्रूब करता हो तो टेंट क्लास की मार्किट होगी लिखावा तीसरा अगर आप एपलाइ कर रहें तो भी तो भी सेटिपिकेट अगर आप डिपेंस में तो यह आपके काम कहने अंडर्टेकिक प्वर्मेट यह हो गया इसके रावा एक और था वह काम गया है कार सेटिपिकेट यह रहां कि कार सेटिपिकेट एजफ प्रीशिपलिन जिस्टो भी आपकी कास्ट रहर उसके साफ़चे आपका कार सेटिपिकेट भी होना सी यह और यह शब कव क्यों चाहिए लाट दो तो दादस पहले यह प्रेंजित तीरी डोकुमेंट आए नापको अगर मेरी बात को समझ गाए हैं तो इस बात को भी समझ से पढ़ाए करे ऐसी फॉरिमे परते समय शाथ ही एक तो फोर्म परते समय गड़ती ना करें उसके साथ ही आप ध्यान से फोर्म परेड ध्यान से पढ़ाए करें अश्या अश्य दुबारा नहीं मिलेगा नोकरी का इतनी अच्छी विकेंसी है पोस्ट आगे और भी इनक्रीज होगी इसमें बढ़िया से रोजगार वाला उस पर जाके आप इस नोटिफिकेशन को पूरे शेलेवस को टोटली हिंदी में भी पढ़ सकते हैं महां पर लिखाब आया से जीडी नोटिफिकेशन हिंदी तो इंग्लिश और हिंदी दोन अबर जन है और भी कोई डाउट रहते हैं वो भी आप वेपसा